डियर स्टूडेंट, ये प्रोजेक्ट प्लानिंग के बारे में मैं आपसे अभी तक डिस्कस किया, objective and importance of project planning. इसके बाद मैं अब आगे प्रोजेक्ट अप्रेजल, परियोजना मूल्यांकन के बारे में हम इस वीडियो में अध्ययन करेंगे। परियोजना मूल्यांकन क्या होता है? किसी भी परियोजना का चयन करने से पूर्व उस परियोजना का सावधानी पूर्वक मूल्यांकन करना चाहिए। परियोजना मूल्यांकन के दो पहलू होते हैं, परियोजना की संभाव्यता का मूल्यांकन और परियोजना की लाभदायकता का मूल्यांकन। देखिए, जब भी कोई परियोजना को हम चयन करते हैं कि परियोजना लागू करनी है या नहीं करनी, तो उससे पहले उसका मूल्यांकन किया जाना चाहिए। ऑन पेपर हम उसका मूल्यांकन करते हैं कि वो फिजिबल है या नहीं है। हमने परियोजना आरंभ कर दी परंतु वो फिजिबल ही नहीं है, वो चालू ही नहीं हो सकती है या वो लाभदायक नहीं है, तब उसका निर्णय हम उसके आधार पर लेते हैं। परियोजना की संभाव्यता का मूल्यांकन भिन्न बिंदुओं से संबंधित है। पहला, तकनीकी मूल्यांकन। तकनीकी मूल्यांकन की परियोजना की भौगोलिक स्थिति। भौगोलिक स्थिति कैसे है? यदि हम टेक्सटाइल इंडस्ट्री Rajasthan में लगाते हैं तो वो ज़्यादा उपयोगी नहीं रहती, क्योंकि जब तक कि एटमॉस्फेयर में नमी नहीं रहेगी तो धागे टूटते हैं। इसलिए भौगोलिक स्थिति को ध्यान में रखते हुए वहाँ पर आ, किसी भी परियोजना को लगाया जाता है। भूमि एवं भवन, भूमि कैसी है, भवन वहाँ पर उपलब्ध है या नहीं है, प्रौद्योगिकी तकनीकी कैसी है और सुरक्षा एवं व्यवस्था, सुरक्षित स्थिति है या नहीं है। इन सभी चीज़ों का हम पहले से अध्ययन करते हैं। इसके बाद आता है उत्पादन क्षमता। यदि रॉ मटेरियल के पास में ही कोई इंडस्ट्री लगाई जाती है तो उसकी उत्पादन क्षमता में वृद्धि होती है। जैसे कि कोयला उद्योग बिहार में पाया जाता है, वहीं पर इन, टाटा इंडस्ट्री लगी हुई है, आयरन इंडस्ट्री है, तो उनको ईंधन प्राप्त हो जाता है, तो उत्पादन क्षमता में वृद्धि होती है। क्षय, छीजत और विकृत, दूषित और अवशिष्ट के भी बचत होती है। क्षय भी नहीं होता, वहीं का वहीं ईंधन प्राप्त हो जाता है, छीजत भी नहीं रहती। तो इस तरीके से भी हम इसका अध्ययन कर सकते हैं, मूल्यांकन करते हैं। बाजार मूल्यांकन, परियोजना के उत्पाद को क्रय करने वाले ग्राहकों की संख्या, उनकी आय, शिक्षा, रुचि, आवश्यकताओं, सामाजिक मूल्यों एवं लागतों का अनुमान लगाना आवश्यक होता है, उसका मूल्यांकन किया जाता है। क्योंकि जब हम किसी भी वस्तु का उत्पाद कर रहे हैं तो ग्राहकों की क्या संख्या होगी उसका अनुमान लगाना पहले ही आवश्यक होता है कि उनकी आय क्या होगी, शिक्षित है या नहीं है, रुचि कैसी है, आवश्यकताएँ कैसी हैं। जैसे नेस्ले वालों ने मैगी का उत्पादन किया तो उन्होंने पहले इसका अनुमान लगाया। परियोजना के उत्पाद की वर्तमान एवं भावी मांग का अनुमान, जो भी व्यक्ति उत्पाद कर रहा है उसकी वर्तमान में क्या मांग है और भविष्य में क्या मांग होगी, इसका अनुमान लगाना भी आवश्यक होता है। संभावित प्रतिस्पर्धा कि अभी क्या प्रतिस्पर्धा है और भविष्य में क्या प्रतिस्पर्धा होने वाली है, इसका अनुमान लगा के मूल्यांकन किया जाता है। जैसे जब प्रारंभ में मैगी बाजार में आई थी तो कोई उसकी प्रतिस्पर्धा नहीं थी, परंतु भविष्य में अब वर्तमान में बहुत ज़्यादा प्रतिस्पर्धा हो गई है। उत्पाद के वर्तमान और भावी बाजार मूल्य एवं लागत का अनुमान लगाना कि बाजार मूल्य इन्फ्लेशन के साथ साथ कैसे बढ़ेंगे और लागत भी किस प्रकार से बढ़ेगी, उनका अनुमान पूर्व में लगाया जाता है, उसका मूल्यांकन किया जाता है। विक्रय संवर्धन उपायों एवं प्रभावों का अनुमान लगाना। विक्रय संवर्धन, जब भी कोई वस्तु बाजार में आती है तो उससे संबंधित विक्रय संवर्धन, उसके विक्रय के लिए जो भी नीति निर्धारित की जाती है उनका भी अनुमान पहले से लगाया जाता है। विक्रय एवं विपणन की वर्तमान एवं भावी विधियों का अनुमान लगाना, भविष्य में विक्रय और विपणन की क्या विधियाँ होंगी उनका अनुमान लगाया जाता है। उत्पाद के वैकल्पिक उपयोग की संभावनाओं का अनुमान लगाना, उसके क्या वैकल्पिक उपयोग हैं उसके बारे में पहले से ही अनुमान लगाया जाता है। उत्पाद के स्थानापन्न और वर्तमान एवं भावी संभावनाओं का अनुमान लगाना कि उत्पाद की वर्तमान के स्थानापन्न वस्तुएँ क्या हैं और वर्तमान में क्या है और भविष्य में क्या संभावनाएँ हो सकती हैं, उसका भी पहले से अनुमान लगाया जाता है और मूल्यांकन किया जाता है। इसके बाद आता है वित्तीय मूल्यांकन। परियोजना की पूंजीगत लागत का अनुमान लगाना कि जो भी परियोजना हम प्रारंभ कर रहे हैं उसकी पूंजीगत लागत क्या होगी, इसका पूर्व अनुमान लगाया जाता है। परियोजना के लिए कार्यशील पूंजी का अनुमान लगाना, क्योंकि जब तक कि किसी भी परियोजना की वर्किंग कैपिटल नहीं होगी तो वो सफल नहीं हो सकती है, इसलिए परियोजना की कार्यशील पूंजी का अनुमान लगाया जाता है। पूंजी प्राप्ति के दीर्घकालीन और अल्पकालीन स्रोतों का अनुमान लगाना, जो दीर्घकालीन और अल्पकालीन स्रोत हैं उनका पहले से अनुमान लगाया जाता है। पूंजी बाजार एवं मुद्रा बाजार की वर्तमान स्थिति एवं संबंधित भावी स्रोतों की स्थिति की जानकारी का विश्लेषण करना। पूंजी बाजार और मुद्रा बाजार की वर्तमान स्थिति एवं संभावित भावी स्रोतों की स्थिति की जानकारी का विश्लेषण किया जाता है। उपयुक्त पूंजी संरचना अर्थात ऋण क्षमता अनुपात तय करना, जो भी पूंजी की संरचना है और ऋण क्षमता अनुपात है उसको तय किया जाता है कि जो भी हम ऋण पूंजी ले रहे हैं या शेयर से ले रहे हैं या जो भी हमारे पास पूंजी है उसकी क्या ऋण क्षमता अनुपात क्या होगा। पूंजी की लागत का अनुमान लगाना कि प्रत्येक पूंजी की लागत क्या आ रही है उसका पूर्व निर्धारित अनुमान लगाया जाता है। आर्थिक मूल्यांकन, परियोजना की प्रत्याशित आगम, बिक्री की राशि का अनुमान लगाना कि हमारे जो भी परियोजना है उससे जिस भी वस्तु का उत्पाद हो रहा है उससे बिक्री से क्या आय प्राप्त होगी उसका अनुमान लगाया जाता है। संभावित परिचालन लागत का अनुमान लगाना, जो परिचालन लागत है उसका अनुमान लगाया जाए। संभावित परिचालन लाभ का अनुमान लगाना, जब आपको आय और लागत दोनों का पता चल गया तो लाभ का अनुमान भी लगाना आवश्यक हो जाता है। सन्निहित व्यवसाय जोखिम का अनुमान लगाना कि भविष्य में क्या जोखिम आने वाले हैं उनका अनुमान लगाया जाए और उसका मूल्यांकन किया जाए, तो इसका भी आवश्यकता होती है। परियोजना के विनियोग पर प्रत्यय का अनुमान लगाना कि जो हमने विनियोग किया है उससे आय अधिक प्राप्त हो रही है या नहीं प्राप्त हो रही, कहीं ऐसा नहीं हो कि विनियोग अधिक हो गया और आय कम प्राप्त हो रही हो, इसका अनुमान लगाया जाता है। परिचालन शुद्ध रोकड़ प्रवाह का अनुमान लगाना, कैश फ्लो क्या हो रहा है उसका अनुमान लगाया जाता है। सामाजिक लागत लाभ का मूल्यांकन, परियोजना का प्रदूषण पर प्रभाव, ऐसा तो नहीं है कि जिस भी वस्तु का हम उत्पादन कर रहे हैं, आय प्राप्त कर रहे हैं, उससे समाज में प्रदूषण फैल रहा है। जैसे कैन एनर्जी वालों ने जब बाड़मेर में तेल की खोज की तो उन्होंने ये पता लगाया कि कहीं पानी में प्रदूषण तो नहीं हो रहा है। रोजगार का सर्जन होना चाहिए, किसी भी परियोजना के द्वारा रोजगार का सर्जन होना आवश्यक होता है। सामाजिक संसाधनों की खपत का अनुमान लगाना, मूल्य वर्धन एवं उसके वितरण का समाज पर प्रभाव, यदि मूल्य बढ़ते हैं तो समाज पर क्या प्रभाव पड़ेगा। परियोजना स्थल एवं उसके निकट आधारभूत संरचनाएं जैसे सड़क, पुल, शिक्षण संस्थाएं, चिकित्सा केंद्र आदि के विकास की संभावनाएं। जब भी कोई परियोजना लागू की जाए तो उसमें सा, सामाजिक सरोकार को भी ध्यान रखना आवश्यक होता है कि सड़क, पुल, शिक्षण संस्थाएं आदि का निर्माण हो। निर्यात द्वारा प्राप्त होने वाली विदेशी मुद्रा एवं आयात के कारण विदेशी मुद्रा की खपत का अनुमान लगाना। जो हम निर्यात कर रहे हैं उससे जो हमें विदेशी मुद्रा प्राप्त हो रही है उसकी खपत किसमें होनी चाहिए, आयात के कारण जो विदेशी मुद्रा जा रही है उसमें हो जानी चाहिए। हमारा विदेशी जो।
ट्रेड है वो कमज़ोर नहीं होना चाहिए। स्थानीय, राज्य स्तरीय और राष्ट्रीय सरकारों को कर आदि के रूप में आय का अनुमान लगाना कि उनको कितनी कर प्राप्ति हो रही है। परियोजना के अपशिष्ट के निस्तारण की नीति का मूल्यांकन, ये भी इसमें आवश्यक होता है। संगठनात्मक मूल्यांकन, परियोजना हेतु स्वतंत्र इकाई के संगठन के स्वरूप की उपयुक्तता का मूल्यांकन करना, परियोजना की क्रय नीति, उत्पाद के मूल्य निर्धारण की नीति, सेवा वर्गीय प्रबंधन की नीति, लेखांकन की विधि, संचन, सूचना एवं संवहन नीति आदि का भी इसमें ध्यान रखा जाता है। अब आता है परियोजना की लाभदायकता का मूल्यांकन। इसके आधार पर स्वीकृत और अस्वीकृत की जाती है। लाभदायकता क्या होती है? लाभ अधिकतमीकरण और लाभदायकता संपदा अधिकतमीकरण, ये दोनों की स्थिति में लाभदायक।